तो आज से करीब एक महीने पहले मुझे एक ट्रेडर का कॉल आया था। उनका कहना था कि सर मैं trading करता हूं, मुझे सब समझ में आता है, कहां एंट्री करना था, कहां एग्जिट करना था, आप जो भी अपने वीडियोस में बातें बोलते हो मुझे सारी बातें समझ में आती है और आपका स्टोरी और मेरा स्टोरी बिल्कुल सेम दिखता है, बट मैं स्टिल लॉस में हूं और in a long run loss ही होता है। अगर मैं एक दो दिन प्रॉफिट बना भी लेता हूं, तीन दिन प्रॉफिट बना लेता हूं, दस दिन प्रॉफिट बना लेता हूं, लेकिन एक समय ऐसा आता है कि वो एक दो दिन में फिर सारा प्रॉफिट सूद समेत मार्केट को वापस दे देता। तो मैं आपसे जानना चाहता हूं कि आपके लाइफ में जो trading का टर्निंग पॉइंट था वो कब आया, क्योंकि आपने भी बताया कि शुरुआत में लॉस हुआ है, क्योंकि मैंने बताया था अपने वीडियोस में कि शुरुआत में लॉस हुआ है, हर ट्रेडर को लॉस होता है। तो उनका क्यूरियोसिटी था कि मेरा trading करियर में टर्निंग पॉइंट कब आया, और उनका खुद से भी ये सवाल था कि मेरा टर्निंग पॉइंट कब आएगा। तो इस चीज को मैं सुना तो मेरे पास इसका जवाब था। मैंने बोला देखो टर्निंग पॉइंट तो मैं आपको अपना बताऊंगा ही, साथ ही मैं आपको एक टेक्निक बताने वाला हूं जिसका यूज करोगे तो आपका भी टर्निंग पॉइंट बहुत जल्दी आ जाएगा। फिर मैंने ये तरीका उनको कॉल पे बताया, बट आज इस चीज का मैं आपको कंप्लीट वीडियो देने वाला हूं, तो कैसे आपके लाइफ में, आपके trading करियर में वो टर्निंग पॉइंट आ सकता है। बहुत इंपॉर्टेंट है और सारा खेला माइंडसेट का है। मैं बता देता हूं, ये चीज मैंने अपने ऊपर अप्लाई किया है तभी बता रहा हूं, और अगर आप इस चीज को ढंग से समझ लिए ना, सही बता रहा हूं, वीडियो देखते देखते आपको पता चल जाएगा कि ये चीज क्यों काम करेगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले क्या बात था कि उनको टेक्निकल का नॉलेज था, उनको नॉलेज था सबसे पहला चीज। दूसरा चीज, वो समझ रहे थे कि उनका मिस्टेक क्या है, क्योंकि जब तक कोई ट्रेडर अपना मिस्टेक को नहीं समझेगा वो इस चीज को फॉलो नहीं कर पाएगा। तो उनको अपना मिस्टेक पता था, उनको टेक्निकल का नॉलेज था, साइकोलॉजी वाला जो पार्ट था वो वाला पार्ट में वो मार खा रहे थे। तो अगर आप अभी बिगनर हो, मान लो तीन महीने हुआ है, छह महीने हुआ है, आपको बहुत सारी बेसिक चीजें नहीं आती है, तो फिर ये चीज आपके लिए शायद काम नहीं करेगा। लेकिन अगर आप एक लेवल पे पहुंच चुके हो, मान लो लेवल वन है, टू थ्री फोर फाइव में फाइनल मान लो जहां पे है, तो अगर आप वन टू में हो तो ये चीज आपके लिए काम नहीं करेगा। बट अगर आप टू थ्री में हो, फोर में हो, ये चीजें आपके लिए ही मैं बता रहा हूं। तो क्या है वो चीज जिसको अप्लाई करके आप trading में अपना टर्निंग पॉइंट पा सकते हो। देखो जो ये टर्निंग पॉइंट वर्ड है ना, इसी में आपको समझ में आ जाएगा कि क्या है वो चीज। देखो एक ट्रेडर का जो लाइफ जर्नी होता है ना, उसको पहले आपको समझना होगा। एक ट्रेडर का लाइफ जर्नी कैसे स्टार्ट होता है। मान लो मार्केट में वो एक लाख का कैपिटल के साथ स्टार्ट किया है यहां से, तो शुरुआत में थोड़ा यूफोरिया में मार्केट में पैसा वो कमा लेता है, थोड़ा सा कमाया, फिर थोड़ा नीचे गिरा, फिर थोड़ा कमाया, और नॉलेज, स्किल, माइंडसेट नहीं होने के कारण फिर वो कंसिस्टेंट लॉस करता है, लॉस पे लॉस, लॉस पे लॉस, लॉस पे लॉस। आपने देखा होगा, आपके साथ भी हुआ होगा ये चीज कि उसके बाद जब तक आपके पास स्किल नहीं है वो लॉस होता ही रहेगा। फिर आप मार्केट में एक बड़ा सा पैसा डालोगे, यहां मान लो पे इन किया, फिर लॉस, फिर पैसा डाला, फिर लॉस, फिर पैसा डाला, लॉस लॉस, ये वाला चार्ट आपका बन जाता है मार्केट में, ठीक है, ये चार्ट। अब दिक्कत ये है कि इस चीज में आपको नॉलेज नहीं है, बट जैसे ही आपको नॉलेज आना शुरू होता है ना, फिर ये कंसोलिडेशन जो वाला फेज है, ये फेज में आप चलते हो, बट यहाँ पे आपका साइकोलॉजी हिट होता है। और जैसे ही साइकोलॉजी हिट होता है, और क्या साइकोलॉजी हिट होता है एग्जैक्टली, कि आपको दिखता है ये से यहाँ तक का मान लो जो दिख रहा है प्लस यहाँ थ्री टू फोर लाख या जो भी आपका अराउंड है, वो आपको अपने सर पे बर्डन दिख रहा है, लॉस दिख रहा है। तो यहाँ पे आप एक ग्रेट ट्रेडर बन चुके हो, ठीक है, पर ये जो बर्डन है आपका, जो यहाँ से आप यहाँ आ चुके हो, वो आपको रोकता है इस चीज से ब्रेकआउट देने से। आप ठीक इसका थोड़ा सा ऊपर जाते हो और फिर एक नया लो, फिर से आप अपने आप को संभालते हो, trading छोड़ देते हो, कुछ दिन ब्रेक लेते हो कि नहीं भाई trading नहीं करूंगा, trading से नुकसान होता है। होता है कि नहीं ऐसा होता है? मैंने बहुत सारे ट्रेडर से ये चीज डिस्कस किया है, सुना है, समझा है, तब मैं बता रहा हूं आपको कि एक ट्रेडर जब एक लाख रुपए डालता है, शुरुआत में बहुत अच्छा trading करता है, बट जैसे ही वो पैसा अस्सी हजार आ जाता है, सत्तर हजार आ जाता है, उसको लगता है यार क्या मैं सिर्फ लॉस देने के लिए ट्रेड कर रहा हूँ, छोड़ देता है, सारा पैसा विड्रॉ कर देता है। फिर कुछ दिन बाद मार्केट में मोटिवेशन बनता है, किसी का वीडियो देख लिया, किसी का नॉलेज लिया, कहीं से कुछ पता चला कोर्स वगैरह, फिर हंड्रेड के वापस से कैपिटल डाल दिया मार्केट में। फिर यहां तक बहुत सारे लोग तो सेवेंटी एट्टी में निकाल लेते हैं, बहुत सारे लोग जीरो करके ही निकालते हैं। फिर यहां से इस पैसे को ड्रॉ डाउन कराया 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 कराया, फिर उनका हिम्मत टूटता है एंड वो फिर से इस पैसे को विड्रॉल कर देते हैं। और ये सर्कल जो है कि पैसा लॉस कर रहा है, लॉस कर रहा है, लॉस कर रहा है, फिर से जमा कर रहा है, ब्रेक ले रहा है, एक से दो महीना का ब्रेक लेता है, फिर से मार्केट में नया पैसा लाता है, नया माइंडसेट के साथ आता है, वापस से जो है फिर से लॉस का सर्कल में चलता है। यही आपका सवाल है कि कब इस जो रेस है, जो ये सर्कल है, इससे आप कब बाहर निकलोगे, कब एग्जिट करोगे। अब बताता हूं मैं आपको काम की बात, मुद्दे की बात। देखो क्या बताया मैंने, सारा खेल साइकोलॉजी का है। अब आपको करना है इस गेम को रीसेट, ठीक है। गेम सारा साइकोलॉजी का है, माइंडसेट का है। प्रॉब्लम है आपका लॉसेस ही आपका बर्डन है, और सॉल्यूशन ये है कि आपको अपने माइंड के साथ खेलना होगा। अब कैसे खेलना होगा वो देखो, बहुत सिंपल तरीका है, बहुत पावरफुल काम करेगा। सुनो, अब थोड़ा सा डीप है, ध्यान से समझना कि जब आप एक लाख रुपीस मार्केट में लेके आते हो और वो एक लाख नब्बे हजार हो जाता है, ठीक है, उस समय आपका माइंडसेट क्या रहता है? कोई पूछता है या नहीं भी पूछता है तो अपने आपका आपका खुद में एक टारगेट होता है ना कि भाई मैं कल ट्रेड करना चाहता हूं, कल ये करना चाहता हूं, क्या रहता है कि इस नब्बे हजार को पहले एक लाख बनाना है, क्योंकि ये दस हजार मैं मार्केट को दे चुका हूं। आप भूल चुके हो पुराना तीन लाख चार लाख जो लॉस है वो छोड़ दो। अभी फिलहाल जो फ्रेश आपने शुरुआत किया है कि सौ से स्टार्ट किया था, नब्बे पे आ गए, अस्सी पे आ गए, अभी आपका माइंड में क्या चल रहा है? क्या आप कमाने के बारे में सोचोगे? कोई ट्रेडर कमाने के बारे में नहीं सोचता है जब वो सौ से नब्बे में अस्सी में आ जाता है। वो क्या सोचता है कि वापस से एक बार ब्रेक इवन आना है, यही ना सोचता है माइंड आपका। लेकिन दिक्कत यह है ना कि आप अभी डाउन ट्रेंड में हो, ये चीज आपको नहीं पता।
आप आप 100 से 90 में आए हो, ठीक। अब बेसिक प्राइस एक्शन देखो जो कि ह्यूमन माइंड पे भी लागू होता है, क्योंकि क्या बताया मैंने कि सारा ये जो चार्ट पैटर्न है ये कोई टेक्निकल चीज नहीं है, ये साइकोलॉजिकल चीज है। जैसे ही आप 100 टच भी करोगे ना, यहाँ रेसिस्टेंट है। क्या रेसिस्टेंट है? मार्केट का रेसिस्टेंट नहीं भाई, आपके माइंड में रेसिस्टेंस है। वापस से ये वाला ग्रोथ बहुत रेयर है कि आपको मिलेगा। बेसिक प्राइस एक्शन क्या है कि आपका ट्रेंड नेगेटिव है, अभी आप नेगेटिव ट्रेंड में हो, इस बात को एक्सेप्ट करना होगा कि आप अभी नेगेटिव ट्रेंड में हो। जब भी नेगेटिव ट्रेंड में रहोगे थोड़ा सा रिट्रेसमेंट आएगा, वो ट्रेंड रिवर्सल नहीं आएगा, आपका ट्रेंड नेगेटिव ही रहेगा। थोड़ा सा मान लो 80 में आए, 80 से 90 चले गए, वापस से फिर एक लो लगेगा, 70 में आ जाओगे। क्यों? क्योंकि ट्रेंड नेगेटिव है। और अगर आप नेगेटिव ट्रेंड में ऑपोजिट मान लो माइंडसेट लगा रहे हो कि मैं यहां से एकदम ये वाला ग्रोथ चाहिए, बहुत रेयर है। तो करना क्या है, सिंपल, अभी आपका जब भी ट्रेंड नेगेटिव हो जाता है तो ट्रेंड में ही आपको खेलना है। अब ट्रेंड जब नेगेटिव है मत करो ट्रेड। तो फिर क्या करें, मान लो आपके अकाउंट में 1 लाख है या 50,000 है, जो भी है आपका, ये आपको कौन कह रहा है कि आप trading करो। अगर आप 1 लाख से स्टार्ट किए हो, ठीक है, और वो घट के 90 हो गया है ना, मत करो ट्रेड, सारा पैसा मारो विड्रॉ, ठीक है ना। समझ जाओ कि अब ट्रेंड नेगेटिव हो चुका है। अभी अचानक से 98 97 तक ठीक है चलता है, लेकिन जहां थोड़ा सा एक ट्रेंड बन गया, अब रिट्रेसमेंट आएगा और फिर अगेन एक नया लो बनेगा, फिर रिट्रेसमेंट आएगा, फिर अगेन एक नया लो बनेगा। किए हो ना डाउन ट्रेंड में बाय किए हो कभी, तो आपको पता चलता होगा ये चीज जो मैं बता रहा हूं आपको, ठीक है। तो ये चीज आपको तभी एकदम अवॉइड करना है। मान लो 100 डाला, 90 हो गया, 10,000 का लॉस खाओ मार्केट से, 90,000 विड्रॉल करो, जीरो होने का इंतजार मत करो। 1 से 2 हफ्ता का ब्रेक लो, पूरा सीखो मार्केट में, सारा चीज समझो, वापस से फिर जो भी आपको अच्छा लगे 50,000 1 लाख फिर से इन्वेस्ट करो, फिर से मार्केट में, फिर से फ्रेश डिमांड में डालो। हमेशा पुराना चीज को भूल जाओ, जो आपने अकाउंट में पैसा डाला है, चाहे 1 लाख डाला है, 2 लाख है, वो आपका फ्रेश कैपिटल। अब दोबारा जब 1 लाख स्टार्ट किए, फिर से थोड़ा सा ऊपर गया, फिर डाउन ट्रेंड। जहां भी आपको लगे कि आप डाउन ट्रेंड में जा रहे हो, ठीक है, आप तुरंत पैसा विड्रॉल करोगे, ब्रेक लोगे। आप कोई भी नेगेटिव गिरता हुआ स्टॉक में आईबुल हाउसिंग फाइनेंस जाके खरीदोगे और बोलोगे कि ये भाई उड़ क्यों नहीं रहा है ऊपर में, या कोई ऐसा स्टॉक जो कि गर्त में है, डाउन ट्रेंड में है, एक रिटेलर क्यों फंसता है आपको पता है? क्योंकि वो डाउन ट्रेंड वाला स्टॉक को बाय करता है हैवी क्वांटिटी में, एवरेज करता है और इंतजार करता है कि इसका ट्रेंड रिवर्सल हो जाए। बट सच्चाई क्या है कि जो ऊपर जा रहा है वही ऊपर जाता है और जो नीचे जा रहा है वो नीचे ही जाता है, मोस्टली 95%। तो ये चीज आपको तब तक दोहराना है जब तक शुरुआत में, देखो, देखो किस्मत का आपसे कोई दुश्मनी तो है नहीं, हर बार तो ऐसा नहीं होगा कि आप 100 डालोगे और बार बार 90 हो जाएगा। एक ना एक बार आपको ऐसा होगा कि आप लाख डाले और शुरुआत में ही वो 1,15,000 पहुंच गया। ये होगा ही होगा। हो सकता है पहला बार में नहीं हो, क्या दिक्कत है, गेम को रिसेट कर देना हम लोगों को। दूसरे बार में नहीं हो, दूसरे बार भी गेम रिसेट करेंगे, तीसरे बार नहीं हो, तीसरे बार भी रिसेट, चौथा, पांचवा, छठा, एक बार तो आएगा ना जब आपका एक लाख, एक लाख पंद्रह हजार बनेगा। इस समय आपका ट्रेंड क्या है? अब आपका ट्रेंड हो चुका है पॉजिटिव।
यही बना सकते हो आप अपना टर्निंग पॉइंट। मैं बता रहा हूं लिख के कि ये चीज जो बता रहा हूं ना, यूट्यूब में एक वीडियो भी आपको ये चीज़ नहीं मिलेगा जितना डीप मैं आपको ये बात बता रहा हूँ, क्योंकि माइंड सेट का सारा खेला है भाई। 80% साइकोलॉजी मैटर करता है, 20% टेक्निकल मैटर करता है। मैं तो बोलता हूँ 20 भी नहीं मैटर करता है। अगर माइंड सेट सही है, साइकोलॉजी सही है, तो आपको ट्रेडर बनने से कोई नहीं रोक सकता है। तो अगर साइकोलॉजी खराब भी है तो अपने माइंड से खेलो ना, प्ले करो अपने माइंड से, अपने माइंड को दिखाओ कि आप भले 100 से 90 हो गए 10 बार, ब्रेक ले लेके अपने माइंड को आपने कर दिया रिसीट। इस बार जब आपने 100 से 115 बनाया है, 1 लाख को 1 लाख पंद्रह बनाया, आपको पता है आपका चार्ट कैसा बनेगा? आपका चार्ट बनेगा ये वाला। अब बताओ, इस टाइप का चार्ट जब भी मार्केट में बनता है, बहुत कम चांस होता है ना कि वो ऐसे गिरेगा, ठीक है, बहुत कम चांस होता है। वो क्या करेगा? रिट्रेस करेगा। 30% रिट्रेस हो गया, एक लाख पंद्रह से घट के आपका कैपिटल हो गया 1,08,000। वापस से आपका माइंड काम करना, अवेयर होना शुरू हो जाएगा कि अवेयर होना है, लॉस हो रहा है, लॉस हो रहा है, और कॉशियस होके और रिसर्च करके और मेहनत करके पैसेंस के साथ आप ट्रेड करोगे एंड फिर एक नया हाई लगेगा। ये हाई होगा 1,25,000 का। फिर से माइंड हाई होता है, सबका माइंड हाई होता है। यहाँ पे आप थोड़ा सा केयरलेस हो जाओगे। देखो ट्रेडर बताता हूँ आपको, ट्रेडर बनने से कोई भी रोक रहा है ना, वो मार्केट नहीं है, वो यूट्यूबर नहीं है, वो आपका परिवार फैमिली कोई नहीं है, वो आपका ब्रेन है जो आपको ट्रेडर बना सकता है, या फिर वो आपका ब्रेन है जो आपको ट्रेडर बनने से रोक रहा है। सारा गेम आपके माइंड का ही है और अपने माइंड के साथ अगर आप खेलना सीख गए तो फिर आपको कोई नहीं रोक सकता। देखो दिक्कत यही होता है ना कि जब हम लोग एक बार लॉस में आते हैं ना, बहुत ज़्यादा कॉशियस हो जाते हैं और उस समय तो आप अच्छा ट्रेड करते हैं, इसलिए आपको एक बाउंस बैक मिलता है, बट फिर एक केयरलेस या फिर किस्मत जो भी बोल लो, वापस से आप पे अटैक करता है, मूड खराब हो जाता है, दिमाग का दही हो जाता है, आप रिवेंज इमोशनल कुछ भी ट्रेड लेके वापस से आप डाउन ट्रेंड में आ जाते हो। जितना बार लो लगेगा उतना बार साइकोलॉजी आपका खराब होगा। बट यहाँ पे थोड़ा सा फिर माइंड हाई होगा, जैसे ही आप गिरने लगोगे ना, आपके लिए क्या दिखेगा, मेरा कैपिटल 125 का था, मुझे 125 जाना, वहां क्या लग रहा था 100 से 90 हो गया है, वापस से 100 जाना है, 100 जाके भी आप मार्केट में कुछ कमाए थोड़ी ना भाई, वो तो ब्रेक इवन हुए, उसके बाद 100 जाओगे नहीं जाओगे, बीच में फिर से एक लूजिंग स्ट्रिक आ जाएगा। लेकिन यहाँ पे आपका जो गोल बनेगा ना माइंड में, वो अलग बनेगा। आज आप सोच लो कि कल मैं 1 करोड़ कमाऊंगा, प्रैक्टिकली पॉसिबल है नहीं है, क्योंकि आपका माइंड आपको बोलेगा पागल है क्या, कैपिटल नहीं है तेरे पास, उस तरह का इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, उस तरह का तुम्हारे पास कोई रास्ता नहीं है जिससे तुम कल 1 करोड़ कमा सकता है। तो आप माइंड को उस लेवल पे बेवकूफ़ नहीं बना सकते। लेकिन आपका माइंड जब देख लेगा कि आप, आपका कैपिटल 125 था और ये घट के अब 115 हो गया है, तो वो अपने आप को एडजस्ट करके 125 का गोल बनाएगा और उसी हिसाब से एक्शन लेगा और फिर से आप एक नया ट्रेंड लगाओगे। और यही चीज को अब आपको मेंटेन कर लेना है, ठीक है। एक बार ये वाला ट्रिक आपको मिला तीन बार चार बार, मैं प्रैक्टिकली बोल रहा हूँ, देखो हो सकता है फर्स्ट बार में मिल जाए, हो सकता है छह बार में मिले, जब तक नहीं मिले रिपीट करना, मिलेगा इसका गारंटी आप बोलो तो मैं लिख के दे दूंगा कि ये चीज मिलेगा ही मिलेगा, क्योंकि हर बार आप लॉस नहीं कर सकते। मैं बताता हूं आपका दिन आएगा ही आएगा, और जब ये दिन आ जाए आपको बस उस चीज़ को मेंटेन करना है। विश्वास करो ये इतना ज़्यादा काम का चीज़ है। मैंने दो से तीन ट्रेडर को ये चीज़ फॉलो करवा के टर्निंग पॉइंट जो है बोल रहे हो आप लाइफ में वो दिलवाया, और मैंने देखा है कि ये काम करता है, क्योंकि खेला साइकोलॉजी का है, आपको बस अपने माइंड के साथ खेलना है, तो खेलो ना अपने माइंड के साथ, ये चीज़ करो। डिस्क्रिप्शन में ऐप का लिंक है, उसको डाउनलोड कर लो, उसमें एक बहुत तगड़ा वीडियो आने वाला है, प्लस आप मुझे मैसेज भी कर सकते हो वहाँ पे। अच्छा लगा वीडियो तो वीडियो को लाइक जरूर करना। Thank you for watching दोस्तों, मिलते हैं किसी नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।